लेकिन संतों मापुर्सों के लिए अगर जेर जाना पड़ा तो सबसे पहले मंजीर सिंग नोट्याल को सरकार गिरफ्तार करें मैं तयार हूँ घायर सेर को छेड़ना कितना खतरनाग हो सकता है या आप अच्छी तरह से जानते हैं घायर सेर सिखार बाद में करता है और जाने पहले पताने क्या क्या करता है ये नैवल में कोईश्च की जाए यती डोक्टर अंबेड़िदर मासवा को लखनाउ से हटा गया तो जो माहुल खराब होगा उसका जिम्मेदार उत्तर परदेश सरकार योगी सरकार और सासन परसासन होगा और अब ये बुल्डोजर बुल्डोजर की धंकी हमारे लोगों नहीं दी जाए ये बुल्डोजर हमारे लोगों ने बना आ है हम बुल्डोजर का बैधेर बहुत अच्छी तरह से लगाना जानते है सरकार कानफोन कर सुमने उत्तर परदेश की खासकर जैवीम निला सलाम, इंकलाव जिन्दाबाद, समानी साथियों, आज लाइव आने का जो मैसी दिया था सोसल मीडिये के माद्यम से, नो बजे का, और लाइव आने का जो मुख्य उदेश्य है, वो लखनाव में जो डॉक्टर अंबेट कर मासभा को जो तोड़ने का उत्तर परदेश सरकार ने जो निर्ने लिया है, उसको लेकर आपनी बात को मैं रखने के लिए आया हूँ भीमार्मी के मार्द्यम से, समाने साथियों एक मिनट में सभी साथियों जो जाएं, OSC मर्द्यम यह, जय सलीर कै नारतलित्यम से, मैं अपनी बात को रखने से पहले आप से आगरे कर रहा हूं कि सभी साथी इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कर दें ताकि मेरा मेसिज सभी साथीों तक पहुंचे क्योंकि सोसल मीडिया ही हमारे पास एक ऐसा माद्यम है मीडिया जब भी बहुजनों के साथ उत्पिडन होता है तो नहीं दिखाती है और सोसल मीडिया ही हमारे पास एक ऐसा माद्यम है कि हम अपनी बात को रख सकते हैं इसलिए सभी साथी जुड़ जाएं आप सभी भीम सानी को तक मेरी आवाज पहुंच रही है जैवीम मैं अपनी बात को सुरू करता हूँ सम्वानी साथियो उत्तर प्रदेश सरकार ने जो कुछ दिन पहले लखनों में डॉक्टर अंबेड़ कर मासभा को जो हटाने का निर्णे लिया है मैं उसके विरोध करने के लिए सोसल मेडिया के माध्यम से लाई वाया हूँ और मैं ये कहना चाहता हूँ योगी सरकार से भी कि देखिए डॉक्टर अंबेड़ कर सभीधा निर्माता है जिनमें देश और दुनिया के लोग आस्था रखते हैं अपना मापुर्ष मानते हैं यदि कहीं भी डॉक्टर अंबेड़ जी की परतिमाओ खंडित किया जाएगा या उनके इस मारक को तोड़ा जाएगा तो अभी ये करांती कारी लोग जिन्दा है सरकार को मैं सीधे सीधे चनोती दे रहा हूँ और मैं बता देना चाहता हूँ योगी सरकार से भी कि आपको जन्ता ने काम करने का अवसर दिया है आपको जन्ता की सेवा करने के लिए जन्ता नहीं अवसर दिया है आप सविधानी ग्रूप से देश के संतों महापुरसों के बताएवे रास्तों पर चलकर आप अपने काम को अंजाम दीजिए आप देश की और उत्तर प्रदेश के तरक्की के लिए सोचिए लेकिन अगर आप लोग साइद उस अंबेडगर मासवा को इसलिए हटाना चाते हैं कि वहां के लोग डोक्टर अंबेडगर की बात करते हैं सविधान निर्माता की बात करते हैं हैं वह सरकार से कहना चाहता हूं कि अपना ब्रहम दूर कर ले उर में यह कहना चाहता हूं कि इती वहाँ से डॉक्टर अम्बेड कर मासवा का एक एग वह इत अगर कि रवाह तो पर हमारा गुसरा खूटे जातिका दाधार पर काम करना है डोक्टर अमबेडगर मिशन को डोक्टर बहुजन अमबेडगर मिशन को दबाने का काम करो गए तो ये किसी भी सुरत में परदास्त नहीं किया जाएगा ral और हम यह कहना चाहते हैं देश और पर्देश सरकार से भी कि डॉक्टर अमवेडगर पार्क या डॉक्टर अमवेडगर इस मार्क को कहीं से भी आप लोग हटाने से पहले अगर आप लोग डॉक्टर अमवेडगर से अगर इतनी घर न करेंगे, अगर성 सविधाम, पर सरकारी जमीनों को कभजा कर मंदिर बनाए हैं जायो ब्रहमन समाज से हूँ जायो ठागुर समाज से हूँ मजबूरन मुझे उनका हिसाम मागना पड़ेगा जाय सुप्रीम कोड जाना पड़े जाये हमें अंतराश्ट के कोड जाना पड़े अगर डॉक्टर अंबेड कर इस मारप को कहीं पर भी पूरे देश के अंदर का हाथ लगा जाएगा तो उससे पहले सड़कों पर बनेवे मंदिर, सड़कों पर बनेवे जो सरकारी कबजे किया करके मंदिर बनाए गए सबसे पहले वो उटेंगे जिखान रखे ये लाइव के माद्दम से सासन पर सासन को चाहे चुनोती समय ले और चाहे हमारा सविधानी रूप से ये संदेश समय ले इसलिए मैं कहना चाहता हूँ कि जो लखनाओं के अंदर डॉक्टर अम्बेडर मासवा को जो अटाने का निर्ण लिया है हम माननिये सुप्रीम कोड माननिये हाई कोड से ये अपील करते हैं कि आप इस मामले को बहुत जल्दी संग्यान में ले त्योंकि सरकार चाहती है सरकार ने पहले भी दलितों की भावना को आहत किया है सरकार चाहती है कि दलित रोई सड़कों पर आकर वो अपनी लड़ाई को लड़े वो हजारों लोग रोज जेल जाए सरकार की जो मानसिकता है सरकार की जो साजिस है वो हमाई लोग को लगातार जेल बेजने की रही है लेकिन संतो महापुर्सों के लिए अगर जेल जाना पड़ा तो सबसे पहले मंजीत सिंग नोट्याल को सरकार के रफ्तार करें मैं तयार हूँ लेकिन डॉक्टर अम्बेडगर मासवा की एक भी इट नहीं ने दी जाएगी और जितने भी जातिकत आधार जिनके जिननेताओं के दिमाग में जातिकत बदवु है मैं उनसे बता देना चाहता हूं कि हमारी खामोसी को कमजोरी नहीं समझा जाए कड़े सब्दों में बता र समाज को तरह तरह से द़ए जा रहा है हमें पल पल की पूरे देश की खबर रहती है और पूरे देश की घृष고 counselor है मैं सरकार को परशाशन को उत्तर पर देश के बताना और अगर ताना सही वाली बात है तो मैं सरकार को परसासन को यही बताना चाहता हूं कि हमारे जूते में दम है पूरा हमारी खामोसी को हमारी कम जोरी नहीं समझाए हमारे जूते में पूरा दम है अकर डोक्टर अंबेडगरजी का अपमान होगा अकर उनके समारकों को सविधान निर्माता के उनका अपमान किया जाएगा तो उनके अनुयाई इस देश में नहीं पुरी दुनिया के अंदर है सरकार जान ले कान खोल कर आपको काम करने का आफसर जनता ने दिया है आप काम कीजिए लेकिन अगर सविधान के साथ में छेट-छाड की जाएगी या दॉक्टर अंबेडगर समार्गो के साथ में छेट-छाड की जाएगी तो फिर याँ युध भी है और बुध भी है सरकारत आपर ले और मैं यह कहना चाहता हूँ, यहां मातमा गांधी जी को भी माना जाता है और सहीद उद्दम सिंग जी को भी माना जाता है और सहीद भगस सिंग को भी माना जाता है और भारते सविधान निर्मादा डोक्टर अमबेडगर जी को माना जाता है बाकिया आप समयधार हैं और मैं अपनी बात को ज़्यादा लंबीन है करते वे ही कहना चाहता हूं कि हो सकता है कि इस मामले में हमें हाई कोर्ट या सुप्रेम कोर्ट जाना पड़े तो चला जाएगा लेकिन अगर सरकार ने ये निर्ने वापस नहीं लिया मैं इस मैसिज के मात्यम से सभी साथी सासन और परसासन को इस मैसिज को पहुचा दे कि जो माहूल उत्तर परदेश के अंदर खराब होगा उसका जिम्मेदार सासन और परसासन उत्तर परदेश का होगा हम पहले ही बता रहे हैं मैं एक बीमारी में का जिम्मेदार नागरी खोने के उधेस्टे से और भारते सविधान की सपत लेकर सासन पर सासन को मैं एवगत करा रहा हूँ कि यती डॉक्टर अंबेडर मासवा को लखनाउ से हटाया गया तो जो माहुल खराब होगा उसका जिम्मेदार उत्तर परदेश सरकार योगी सरकार और सासन पर सासन होगा और अपनी बात को ज्यादे नम्बीन है करते हुए मैं कहना चाहता हूँ कि सर फरोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है और वक्त आने पर तुझे बता देंगे है असमा हम अभी से क्या बताए क्या हमारे दिल में है तो सम्मानी स सरकार से हम एक बात और बता देना चाहते हैं कि यह बुलड़ोजर की धमकी हमारे लोगों को नहीं दिजाए यह बुलड़ोजर हमारे लोगों ने बना है हम बुल्ड़ोजर का बैग गेर बहुत अच्छी तरह से लगाना जानते है सरकार कान खोल कर सुनने उत्तर-परदे अगर आप देश को परदेश को नुकसान नहीं पहुचा है इसलिए आपको कुर्सी बढ़ने मिठाया गया तो इसलिए आपको दवदत करा जा रहा है कड़े सब्दों में और कड़े सब्दों में निंदा की जा रही है और सासन परसासन को मानिय सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ा तो हम जाएंगे लेकिन डॉक्टर अंबेड़तर मासभा को वहां से किसी भी सुरत में नहीं अटने दिया जागा नहीं दिया जागा जैवीम इंकलाब जिंदाबाद जैवीम जैवीम जैवारत